आप देख रहे हैं जालौन मेट्रो जनपद की आवाज।
माधौगढ़ जालौन विगत पूर्व में हुए मनरेगा के काले कारनामे की शिकायत के बाद भांडा फूटने पर ब्लाक में हलकान मचा है। शिकायत अकबरपुरा में हुए तीन चकमार्गों पर फर्जी कार्य को लेकर की गई थी। सोशल मीडिया पर भी एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें ट्रैक्टर द्वारा चकमार्गों पर काम किया जा रहा था। इस मामले को लेकर जब उच्चाधिकारियों ने संज्ञान लिया तो खंड विकास अधिकारी द्वारा मौके पर जाकर जांच की गई और इसी प्रकरण को लेकर आज चिलचिलाती धूप में डीसी मनरेगा जांच करने पहुंचे, जिन्होंने मनरेगा के कार्य में खामी पाई है। यदि कहें तो मामला एक सप्ताह से अधिक दिनों से जांच पर ही अटक गया है। विकास खंड माधौगढ़ की ग्राम पंचायत अकबरपुरा में विगत पूर्व में तीन चकमार्गों को लेकर शिकायत खंड विकास अधिकारी रमेश चंद्र शर्मा से की गई थी, जिसमें उक्त शिकायतकर्ता द्वारा साफ कहा गया था कि तीनों चकमार्गों द्वारा काम महज कागजों में हुआ है, जबकि धरातल पर कोई कार्य नहीं किया गया एवं फर्जी मनरेगा कार्य स्पष्ट होने पर उक्त कार्य पर पर्दा डालने के लिए ट्रैक्टर एवं अन्य उपकरण द्वारा कार्य करवा दिया, जिसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, जिसको लेकर माधौगढ़ खंड विकास अधिकारी ने मौके पर जाकर जांच भी की थी और मनरेगा में हुए कार्य को ट्रैक्टरों व अन्य उपकरणों द्वारा कराया जाना बताया था तथा जांच उपरांत तीनों चकमार्गों को श्रमदान घोषित करने की बात कही थी। आज गुरुवार को जांच करने पहुंचे डीसी मनरेगा दिनेश कुमार यादव ने चिलचिलाती धूप में जांच की। इस दौरान खंड विकास अधिकारी रमेश चंद्र शर्मा, जेई चंद्रभान, टीए राजकुमार त्रिपाठी एवं अन्य साथ रहे। जांच दौरान डीसी ने कार्य को मजदूरों द्वारा न बताकर ट्रैक्टर द्वारा कहा है। फिलहाल उक्त तीनों चकमार्गों की जांच कर ली गई है। देखा जाए तो एक सप्ताह से अधिक समय के बाद भी मामला महज जांच पर अटका है। मनरेगा में हुए कार्य को लेकर जांच करने पहुंचे डीसी मनरेगा दिनेश कुमार यादव से जानकारी लेनी चाहिए तो उन्होंने जानकारी देने से साफ इनकार करते हुए कहा कि इस विषय में हम मीडिया को बताने के लिए अधिकृत नहीं है। हमें मनरेगा में हुए कार्य की जांच के लिए जिला स्तर से भेजा गया था। जालौन मेट्रो माधौगढ़ संवाददाता अजीत उपाध्याय की रिपोर्ट।
तो खाली जोती गई ऐसे काम थोड़ी हुआ है। काम ट्रैक्टर से होता तब होता है जब साइड से कहीं खोद खाद के ऐसे मट्टी डली होती तब तो कहते हैं काम हुआ है। तो खाली जोता गया।
जालौन मेट्रो न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि जालौन जनपद से जुड़ी खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले।